आज की वीडियो का टॉपिक है expansion and simplification in Maple. किसी भी एक्सप्रेशन या फंक्शन के एक्सपेंशन और सिंप्लीफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। तो ये हम दो तरीकों से कर सकते हैं, या हम कॉन्टेक्स्ट पैनल को यूज़ करके करेंगे या फिर हम Maple कमांड्स को यूज़ करके करेंगे। तो सबसे पहले हम कॉन्टेक्स्ट पैनल की मदद से एक्सपेंशन सीखते हैं। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे हम डिफाइन करेंगे b को, b is equal to x power five और उसके बाद लिखेंगे c। c को हम डिफाइन करते हैं c is equal to x square plus three x plus one. Sorry, ये पावर में आ गए सारे एक्स स्क्वायर और राइट एरो प्रेस करेंगे तो नीचे बेस में आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वन। इसके बाद हम चाहते हैं इसको एक्सपेंड करना, हम लिखेंगे b multiply by c। तो जब ये लिखेंगे तो यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट पैनल में ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे है कलेक्ट का ऑप्शन, इसको क्लिक करेंगे तो ये इसको एक्सपेंड कर देगा। इसके अलावा हम डायरेक्ट एक्सप्रेशन को भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं लिखती हूँ एक्स पावर फाइव, यहाँ पे एक्स पावर फाइव और मल्टीप्लिकेशन के साथ मैं एक्सप्रेशन लिखती हूँ x square plus three x plus one. और तो जब मैं यहाँ पे लिखूंगी तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, कलेक्ट का ऑप्शन है या यहाँ पे एक्सपेंड का भी ऑप्शन आया है। इस पे क्लिक करेंगे तो ये एक्सपेंड हो जाएगा जो कि एग्जैक्टली इसी के इक्वल है। तो अगर आप पहले एक्सप्रेशंस को नाम असाइन करते हो तो उसके बाद एक्सपेंड के लिए कलेक्ट का आप यहाँ पे चूज़ करेंगे, और अगर आप डायरेक्ट एक्सप्रेशन को प्रोडक्ट फॉर्म में लिखते हो तो फिर यहाँ से आप एक्सपेंड का कमांड चूज़ करेंगे। अब हम देखेंगे कि हम इन्हीं को Maple कमांड की मदद से किस तरह से एक्सपेंड कर सकते हैं। तो किसी भी टर्म्स को या फिर एक्सप्रेशंस को एक्सपेंड करने के लिए Maple में कमांड यूज़ होता है एक्सपेंड का, E X P A N D, और उसके बाद ये सारे स्मॉल लेटर्स में होते हैं। स्मॉल ब्रैकेट लगाएंगे, आप एक्सप्रेशन को लिखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं लिखना चाह रही हूँ बी मल्टीप्लाई बाई सी और इंटर प्रेस करेंगे तो ये एक्सपेंड हो जाएगा। इसके अलावा आप डायरेक्ट ही एक्सप्रेशंस भी लिख सकते हैं। एक्सपेंड का बटन प्रेस करेंगे, सॉरी एक्सपेंड लिखेंगे और उसके बाद स्मॉल ब्रैकेट, फिर फर्स्ट एक्सप्रेशन लिखेंगे जो कि है एक्स स्क्वायर माइनस वन और इनके दरमियान प्रोडक्ट का साइन लगाएंगे और उसके बाद सेकंड एक्सप्रेशन लिखेंगे x square plus three x plus two.
ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे तो ये एक्सपेंड हो जाएगा। अगर आप इन दोनों एक्सप्रेशंस के दरमियान में प्रोडक्ट नहीं लगाते, यानी कि मल्टीप्लिकेशन का साइन नहीं लगाते, फिर ये करेक्ट आंसर नहीं देगा, क्योंकि इस केस में ये दोनों, जब इन दोनों के दरमियान कोई भी साइन ना हो तो Maple उसको मल्टीप्लिकेशन कंसिडर नहीं करता। तो इसलिए किसी भी दो एक्सप्रेशन के दरमियान आपने प्रोडक्ट का साइन ज़रूर लगाना है, मल्टीप्लिकेशन का साइन। उसके बाद इंटर प्रेस करेंगे तो ये कैलकुलेट हो जाएगा। अब हम देखेंगे कि हम सिंप्लीफिकेशन कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट पैनल को यूज़ करते हुए करेंगे। तो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे हम सिंप्लीफाई करना चाह रहे हैं x power five plus x power five minus three x square plus one. जैसे हम ये टर्म लिखेंगे तो यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट पैनल में इससे रिलेटेड ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें से एक ऑप्शन है सिंप्लीफाई। तो इसमें से हम सिंप्लीफाई को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे x power five और x power five वाले टर्म्स कंबाइन हो जाएंगे और ये सिंप्लीफाई होके आंसर आ जाएगा। इसके अलावा हम इन एक्सप्रेशन को नाम भी असाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं लिखती हूँ a is equal to x square plus two x plus one और उसके बाद b assign करती हूँ मैं x square minus two x plus one. अब मैं इन दोनों एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना है, यानी कि इनके डिफरेंस को सिंप्लीफाई करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी a minus B। तो जब मैं ये यहाँ पे लिखूंगी तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा सिंप्लीफाई का। इस पे क्लिक करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा फोर एक्स के इक्वल। इसी तरह से अगर मैं लिखूं a divided by b तो इसकी भी सिंप्लीफिकेशन यहाँ पे ऑप्शंस में आ जाएंगे। इस पे क्लिक करेंगे और सिंप्लीफाई पे क्लिक करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। और अगर हम Maple कमांड को यूज़ करते हुए सिंप्लीफाई करना चाहें तो इसके लिए किस तरह से करेंगे, तो कमांड हम यूज़ करेंगे सिंप्लीफाई का। इसमें सारे स्मॉल लेटर्स में हैं और यहाँ पे हम लिखेंगे जिसको भी हमने सिंप्लीफाई करना है। फॉर एग्जांपल हम सिंप्लीफाई करना चाह रहे हैं x plus three over x square plus five x plus six. इसके हमने डिवीजन को सिंप्लीफाई करना है, ये क्वेश्चन फॉर्म में है, यानी x plus three को हमने डिवाइड करना है x square plus five x plus six के साथ। तो ये लिखिए, सिंप्लीफाई लिखेंगे और इंटर प्रेस करेंगे तो ये इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म आ जाएगी। इसके अलावा सिंप्लीफिकेशन से पहले हम इनको नाम भी असाइन कर सकते हैं, तो उसके लिए हम लिखेंगे सिंप्लीफाई फॉर एग्जांपल हम इन्हीं ए और बी को कंसिडर करते हैं जिनको हमने पहले नाम असाइन कर दिया है और यहाँ पे लिखेंगे ए प्लस बी। हम इनका सम फाइंड करना चाह रहे हैं और चाहते हैं कि ये सिंप्लीफाई भी हो जाए, तो ये इस तरह से आंसर आ जाएगा two x square plus two. ये ए और बी दोनों एक्सप्रेशंस आपस में ऐड हो गए और उसके बाद सिंप्लीफाई होके ये आंसर आ गया। इसी तरह सिंप्लीफिकेशन कमांड की मदद से हम रियल नंबर्स को भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं। हम सिंप्लीफाई का कमांड लिखेंगे और फॉर एग्जांपल हम फाइंड करना चाह रहे हैं स्क्वायर रूट ऑफ फोर, इसके लिए एस क्यू आर टी का कमांड यूज़ करते हैं स्क्वायर रूट के लिए, और plus six divided by four, इसको हम सिंप्लीफाई करना चाह रहे हैं तो ये लिखेंगे और इंटर प्रेस करेंगे तो ये सिंप्लीफाई हो जाएगा। तो इस तरह से हम डिफरेंट एक्सप्रेशंस की सिंप्लीफिकेशन भी कर सकते हैं और एक्सपेंशन भी कर सकते हैं। आज के वीडियो में हमने सीखा expansion and simplification in Maple के बारे में।